खाना बनाने में आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है। बढ़िया स्वाद पाने के लिए सब्जी काटने से लेकर उसे पकाने तक हर काम को सही तरीके से करना आवश्यक है। इसके साथ जोड़ दिए जाएं अगर ये अद्भुत टिप्स तो खाने का स्वाद हो जाएगा दोगुना। आइए जानते हैं खाना बनाने के आसान cooking tips. Tips number one, अगर आपकी रोटियां या पराठे ज़्यादा टाइट या क्रिस्पी बनते हैं तो छेना फाड़ने के बाद बचे पानी का इस्तेमाल आटा लगाने के लिए करें। इससे रोटी या पराठे अधिक स्वादिष्ट और सॉफ्ट बनेंगे। टिप्स नंबर टू, अगर कुछ भी मीठा बना रहे हैं तो बनाते समय उसमें चुटकी भर नमक डाल दें, इससे व्यंजन का मीठापन निखर जाएगा। टिप्स नंबर थ्री, किसी भी सब्जी के लिए ग्रेवी तैयार करते समय जब प्याज भून रहे हो तो उसमें चुटकी भर चीनी भी डाल दें। इससे ग्रेवी का रंग निखर जाएगा और स्वाद भी बढ़ेगा। टिप्स नंबर फोर, अगर पूरियाँ उतारने की तैयारी कर रहे हैं तो पूरियों को बेलने के बाद कुछ देर तक फ्रिज में रख दें। इससे तलते समय पूरियों में ज़्यादा तेल नहीं भरेगा। टिप्स नंबर फाइव, सूजी का हलवा बनाने जा रहे हैं तो सूजी सेकते वक्त उसमें ज़रा सा बेसन भी मिला दें, इससे हलवा अधिक स्वादिष्ट बनेगा। टिप्स नंबर सिक्स, ग्रेवी में तेल या घी ज़्यादा हो जाए तो ग्रेवी को फ्रिज में रख दें। जब अतिरिक्त तेल या घी ऊपर आ जाए तो इसे चम्मच से निकाल दें और परोसने से पहले पुनः गर्म कर लें। टिप्स नंबर सेवन, भिंडी का स्वाद बढ़ाने के लिए भिंडी पकाते समय उसमें नींबू का रस डाल दें, इससे भिंडी चिपचिपी नहीं बनेगी। टिप्स नंबर एट, मलाई से अधिक मात्रा में घी निकालना चाहते हैं तो मलाई को बर्फ़ डालकर मिक्सर में चलाएं। इससे सारा घी ऊपर आ जाएगा और छाछ नीचे रह जाएगी। इस छाछ का इस्तेमाल कढ़ी और इडली का घोल बनाने में किया जा सकता है। टिप्स नंबर नाइन, अगर बिना अंडे का केक बनाना चाहते हैं तो इसके बैटर में पका केला और दही डाल दें, इससे केक फ्लफी बनेगा। टिप्स नंबर टेन, लौकी के कोफ्ते बनाने जा रहे हैं तो लौकी कद्दूकस करने के बाद निकले पानी से पराठे का आटा लगाएं, पराठे मुलायम और स्वादिष्ट बनेंगे। टिप्स नंबर इलेवन, प्याज को काटने से पहले उसे ठंडे पानी में डुबो कर रखें, इससे प्याज काटते वक्त आंखों में आंसू नहीं आएंगे। टिप्स नंबर ट्वेल्व, पानी में नींबू और गुलाब जल की कुछ बूंदें मिलाकर किचन स्लैब साफ करें, इससे स्लैब की सफाई हो जाएगी और रसोई खुशबू से महक उठेगी। टिप्स नंबर थर्टीन, अगर किचन की टाइल्स पर किसी तरह के दाग धब्बे हैं तो दाग धब्बों को पहले सिरके से पोंछकर उसके बाद गर्म पानी में साबुन मिलाकर साफ करें।
टिप्स नंबर फोर्टीन, अगर सिंक में सफ़ेदी जमी है तो पानी में सिरका मिलाकर कुछ देर के लिए सिंक में लगाकर छोड़ दें। लगभग 20 मिनट बाद सिंक को अखबार से साफ कर लें, सिंक चमक उठेगा।
टिप्स नंबर फिफ्टीन.
अगर सिंक जाम हो गया है तो सिंक के छेद में नमक और सोडा डाल दें। कुछ देर बाद सर्फ पाउडर डालकर ऊपर से तेज़ धार के साथ गर्म पानी डालें, सिंक साफ हो जाएगा।
Tips number sixteen.
फ्रिज से आ रही बदबू को दूर करने के लिए बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करें, बदबू दूर हो जाएगी। तो आज की ये जानकारी आप सभी लोगों को कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। अगर ये जानकारी आप सभी लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।